अभी THREE PHASE LOCO का पावर सर्किट में चलेंगे। तो देखिए, पेंटो अगर रेज है और आप वीसीबी क्लोज करते हैं तो ओवर करंट रिले नंबर 78 होके ये मेन ट्रांसफार्मर है, ये मेन ट्रांसफार्मर एनर्जाइज होगा। ये पैरेलल इंडक्शन ट्रांसफार्मर है तो ये ट्रांसफार्मर 25 केवी से एनर्जाइज हो गया। अभी इधर में दो ट्रैक्शन कन्वर्टर है, क्योंकि ये तो THREE PHASE LOCO है, इसका traction motor THREE PHASE induction motor है, तो इसके लिए THREE PHASE सप्लाई भी चाहिए। तो ये THREE PHASE सप्लाई प्रोवाइड करता है दो traction converter. Traction converter 1 से फीड जाएगा ट्रैक्शन मोटर 1 2 3 में, और ट्रैक्शन कन्वर्टर 2 से फीड जाएगा ट्रैक्शन मोटर 4 5 6 में। तो देखिए, ये जो ट्रैक्शन कन्वर्टर है इसका अंदर में मेनली तीन चीज़ होता है। एक होता है लाइन कन्वर्टर, एक होता है डीसी लिंक, एक होता है ड्राइव कन्वर्टर। तो मेन ट्रांसफार्मर से स्टेप डाउन होने के बाद बारह सौ उनहत्तर वोल्ट आता है लाइन कन्वर्टर सेक्शन में, और उसके बाद में ये डीसी में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन ये प्योर डीसी नहीं है, इसका अंदर में थोड़ा सा एसी का रिपल्स रह जाता है, तो उसको स्मूथ करना है। उसको स्मूथ करने के लिए इधर में डीसी लिंक रखा गया है। डीसी लिंक का अंदर में एक चोक होता है और एक कैपेसिटर होता है। ये चोक का काम है जो भी इम्प्योरिटीज़ है, यानी कि एसी का रिपल्स है, उसको एब्जॉर्ब करके प्योर डीसी को अलाउ करना। और जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर का काम है थोड़ा सा वोल्टेज को अपना अंदर में स्टोर करके रखना, और जब पीक डिमांड रहेगा उसी समय वो वोल्टेज को रिलीज़ करना। तो इस तरह से डीसी लिंक से जब वोल्टेज चला गया तो ये वोल्टेज आके पहुंचेगा ड्राइव कन्वर्टर सेक्शन में, और ड्राइव कन्वर्टर का काम है प्योर डीसी लेगा और उसको THREE PHASE AC में कन्वर्ट करेगा। फाइनली 2180 volt, variable voltage variable frequency, 65 से 132 हर्ट्ज में ये फ्रीक्वेंसी वेरी करता है, और यही वोल्टेज चला जाता है ट्रैक्शन मोटर में। एस आर वन यानी कि ट्रैक्शन कन्वर्टर 1 से ट्रैक्शन मोटर 1 2 3 में, और एस आर टू से चला जाएगा ट्रैक्शन मोटर 4 5 6 में।
इधर में आप देख सकते हैं तीन ऑक्सिलियरी कन्वर्टर रखा गया है। ये जो बार वन क्यूबिकल है, बार वन क्यूबिकल का अंदर में ऑक्सिलियरी कन्वर्टर वन होता है और बार टू क्यूबिकल का अंदर में ऑक्सिलियरी कन्वर्टर टू और ऑक्सिलियरी कन्वर्टर थ्री होता है। तो ये बार वन और बार टू ये दो ठो क्यूबिकल है और इसमें टोटल तीन ऑक्सिलियरी कन्वर्टर को एकोमोडेट किया गया है। बार वन में रहेगा auxiliary converter one, bar two में रहेगा auxiliary converter two and auxiliary converter three. तो इसमें ऑक्सिलियरी कन्वर्टर वन और ऑक्सिलियरी कन्वर्टर टू ये दोनों का कैपेबिलिटी है variable voltage variable frequency deliver करने का, क्योंकि इसमें ऐसा कुछ इक्विपमेंट है जैसा ओसीबी है, टीएमबी है, वो वेरिएबल वोल्टेज डिमांड करता है, उसमें टेम्परेचर सेंसर लगा है, तो इसीलिए वेरिएबल वोल्टेज वेरिएबल फ्रीक्वेंसी उसके लिए चाहिए। और ये डिलीवर करने का कैपेबिलिटी है ऑक्सिलियरी कन्वर्टर वन और ऑक्सिलियरी कन्वर्टर टू का। लेकिन ऑक्सिलियरी कन्वर्टर थ्री से जो वोल्टेज जाता है वो स्टेडी आउटपुट है इसका, उसमें कोई फ्लैक्चुएशन नहीं हो सकता है। तो आप देख सकते हैं इसमें मेन ट्रांसफार्मर से स्टेप डाउन होने के बाद में 1000 वोल्ट आता है और फिर इसका आउटपुट में थ्री फेज 415 वोल्ट निकलता है। ऑक्सिलियरी कन्वर्टर वन से दोनों ऑयल कूलिंग ब्लोअर में फिट जाता है। ऑक्सिलियरी कन्वर्टर टू से दोनों ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर और ट्रांसफार्मर पंप दोनों और ट्रैक्शन कन्वर्टर पंप दोनों में फिट जाता है। और ऑक्सिलियरी कन्वर्टर थ्री से दो मेन कंप्रेसर, दो स्कैवेंजिंग ब्लोअर और एक बैटरी चार्जर में फिट जाता है। इधर में आप देख सकते हैं होटल लोड है। Hotel load W A P five और W A P seven loco में है। मतलब कोच में जो एसी चलता है, लाइट, फैन ये सब ऑपरेट होता है, या पेंट्री कार का वेरियस इक्विपमेंट है, ये सब इंजन से फीड जाता है ये सब के लिए। तो इसका इनपुट होता है 960 वोल्ट सिंगल फेज़ और आउटपुट होता है 750 वोल्ट थ्री फेज़। और ये है हार्मोनिक फिल्टर। ये हार्मोनिक फिल्टर में 1154 वोल्ट, ग्यारह सौ चौवन वोल्ट इसमें आता है। और इधर में देखिए रूफ ऑफ the loco में एक पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है। ये पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का काम है 25 केवी को स्टेप डाउन करके 200 वोल्ट में कन्वर्ट करना। फर्दर ये 200 वोल्ट क्या होता है, ये तीन जगह में डिस्ट्रीब्यूट होगा।
200 वोल्ट सीधा चला जाता है एस बी वन क्यूबिकल के अंदर में, जो low and no voltage relay है नंबर 86, उसमें चला जाता है सीधा 200 वोल्ट। और यहाँ से स्टेप डाउन होके 10 वोल्ट डीसी आता है ड्राइवर कंसोल में। आप जो यू मीटर का डिविएशन देखते हैं वो काम करता है 10 वोल्ट डीसी में। और कन्वर्टर इलेक्ट्रॉनिक्स में 4 वोल्ट एसी यानी कि one is to fifty ratio में ये रिड्यूस होता है। One is to fifty ratio में रिड्यूस होने के बाद कन्वर्टर इलेक्ट्रॉनिक्स में 4 वोल्ट का सिग्नल आएगा। तो यदि ये 4 वोल्ट का सिग्नल नहीं आएगा तो क्या होगा, एक फॉल्ट नंबर जनरेट हो जाएगा F zero one zero four P one, यानी कि catenary voltage out of limits. और इसके बाद में रूफ ऑफ द लोको में मेन ग्राउंडिंग स्विच भी है और gapless surge arrester E T one E T two ये भी है।